तो हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my YouTube channel. आज हम आपके लिए स्पेशल रेसिपी लाए हैं। ये है French Fries. इसको लोग ट्वेंटी थर्टी रुपीज़ तक देकर खाते हैं, लेकिन ये घर पर आसानी से ट्वेंटी थर्टी रुपीज़ में घर के सारे ही लोग आराम से खा लेंगे। तो मैंने यहाँ पर सबसे पहले आलू को लिया है। मैंने इस तरीके से छील लिया इसको। इसके बाद हम इसके इस तरीके से पीसेस करेंगे, जैसे French Fries होते हैं उस तरीके से। French Fries का कटर भी आता है, लेकिन मेरे पास वो नहीं है, तो मैंने हाथ से ही इसको इस तरीके से चाकू से काट लिया। तो मैंने यहाँ पर वायरल हैक जो चल रहा है, पोटैटो वायरल हैक, उसको ट्राई करने की कोशिश की, बट ये फेल हो गया। वो जिस तरीके से जालीदार दिखाते हैं उस तरीके से नहीं कटा। शायद मेरी नाइफ़ उतनी अच्छी नहीं है। तो मैंने यहाँ पर इस तरीके से उसको भी काट के रख लिया। इसके बाद मैंने एक बर्तन में पानी को लेकर इसमें ये सारे आलू जो कटे हुए आलू थे उसको मैंने इस तरीके से धो लिया। इसका सारा स्टार्च अलग हो जाए इस तरीके से। फिर मैंने एक और बर्तन लेके उन कटे हुए आलू को इस तरीके से एक पैन में डाल लिया। तो इसमें मैंने थोड़ा सा पानी, जितने आलू थे उतना पानी और इसमें एक एक आधा चम्मच जितना नमक मैंने इसमें डाला है। फिर मैंने इसको गर्म करना शुरू किया। मैंने इसको फुल बॉईल नहीं किया, सिर्फ मैंने गर्म करने के लिए रखा। तो ये गर्म हो रहा है। इसको बॉईल करना नहीं है हमको, सिर्फ इतना गर्म करना है कि आलू अगर ऐसे बेंड करेंगे तो टूटे ना, सिर्फ उतना गर्म करना है हमको। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से ये भी गर्म होना शुरू हो चुका है। तो मैंने यहाँ पर फिर से एक बार चेक किया आलू को कि वो गले हैं या नहीं। सिर्फ सिक्सटी परसेंट तक हमको इसको गलाना है। ये देखिए फ्रेंड्स, फिर से उठाकर मैंने इस तरीके से किया तो ये नहीं टूटा। तो ये पक चुका है। मैंने यहाँ पर फ्लेम को बंद कर दिया और जल्दी से इन सारे आलू को निकाल कर मैंने फिर से ठंडे पानी के बर्तन में डाल लिया। इसको हमें गर्म नहीं रखना है, वरना तो सारे गल जाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने ठंडे पानी में डाल दिया।
तो इसके बाद इस तरीके से चेक करना है। मैंने ठंडे पानी में से भी निकाल कर जो पानी निकलने की छन्नी होती है उसमें डाल दिया था। तो उसमें डालने के बाद मैंने इसको एक कपड़े में भी सुखाया। सिर्फ डैब डैब करना है। अगर आपके पास टिश्यू पेपर है तो उस पर, उससे भी आप सुखा कर ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर कढ़ाई में तेल लिया, इसमें इसको डालकर थोड़े थोड़े तलना शुरू किया। ये बहुत टेस्टी बने थे। बाहर के चिप्स चिप्स वगैरह खाने से तो यही बेहतर है कि घर का पका हुआ खाएं। तो इसको हमको गोल्डन फ्राई होने तक इसको तलना है। इस तरीके से अच्छी तरह कुरकुरी बनी हुई थी। ये पोटैटो फ्राई, French fry बोलते हैं इसको। तो मैंने यहाँ पर इनको भी गोल्डन फ्राई कर होने तक तल लिया। आप चाहे तो इसको डबल फ्राई भी कर सकते हैं, मतलब पहले थोड़ा इतना पकने तक, इसके बाद हम फिर से इसको निकाल कर ठंडा करके फिर से गर्म ऑयल में तलना है। इसे डबल फ्राई कहते हैं। तो इस तरीके से मैंने एकदम में ही गोल्डन फ्राई कर लिया। मैंने जो पहले तले हुए थे वो सारे कुछ मेरे बच्चे ही खा गए। तो इसके बाद जो मैंने तला उसको मैंने प्लेटिंग की। बहुत टेस्टी बने थे, बच्चों ने बहुत मज़े से खाया। तो मैंने जो कुछ भी बचे हुए थे मैंने सारे डालकर इस तरीके से तेल में तल लिए। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करना, बहुत टेस्टी बने थे French Fries. इन सबको निकालने के बाद मैंने बारीक नमक को लिया और उसके ऊपर थोड़ा सा छिड़क दिया। आप चाहे तो लाल मिर्च पाउडर भी छिड़क सकते हैं, लेकिन बच्चों को तेज़ उतना पसंद नहीं है, तीखा पसंद नहीं है। तो ये गोल्डन फ्राई हो चुके हैं। तो मैंने इस तरीके से उसकी प्लेटिंग की। आप भी एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करना, बहुत मस्त बने थे। इस तरीके से मैंने नमक को छिड़क के मिला लिया। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।